गरिडी लोकसभा के निर्दली प्रत्याशी जैराम माहतो को विकास माहतो ने खुला च्वैलेंज दिया है मंगलबार को इन्होंने तोपचाची में जैराम पर निशान असा था विकास धनबाद जिला के जिला परिशद के सदस्य हैं जैराम ने इन पर अवैद कमाई से राची में फ्लैट लेने का रूप लगया था विकास माहतो ने प्रेस कॉन्फरिस के दौरान जे बी के एसेस के केंडरी अध्यक्षित जैराम कुमार माहतो को खुला चैलेंज देते हुए कहा कि अगर मेरे नाम से राची में कोई फ्लैट हुआ तो मैं जिला परिशद सदस्य से इस्तफाद दे दूँगा और अगर राची में फ्लैट मेरे नाम से नहीं निकला तो केंडरी अध्यक्षित जैराम कुमार माहतो को अपने पार्टी से सामोहिक रूप से इस्तफाद देना पड़ेगा विकास माहतो ने बताया कि मेरा नाम बदनाम करके उसे वोट मिलने वाला नहीं है इन्हों ने कहा कि एक आडियो वाइरल हो रहा है जिसमें भाजपर प्रत्याशी ढूलू मातो को समर्थन करने की चर्चा हो रही है उस आडियो को सुनकर अनुमान लगाया जा सकता है कि जैराम मातो किस तरह की राजनीती कर रहे हैं कि अगे सब पहली बात है की चैराम मातो को यह शूचना कहां से प्राप थूग यह तो मुझे नहीं पता और चुकि चुनाउई दोड़ है और हम सभी कहीं न कहीं आंदोलन के साथी रहे हैं और सब कोई हम लोग एक दूसरे को जानते हैं और जैराम महतों सिर्फ पर सिर्फ जूटा आरोप पर परतियारोप लगाते हैं मैं अभी जिला परिशत का सदेश हूँ अगर उन्होंने ये साबित कर दिया कि रांची में मेरा फ्लैट है तो मैं आज के आज जिला परिशत के पद से इस्तिफा दे दूँगा और अगर वो नहीं कर पाएं तो उनको भी अपना राजनीती से सन्यास लेना पड़ेगा और य मेरा क्या विचार है पूरा राइज देख रहा है एक वाडियो अभी वाइरल हो रहा है और किस पाटी का उपाध्यक्ष अभी निश्कासित हुआ है तीन साल के लिए तो पहले वह बताए ना कि कितना अटैची उनको मिला है चुनाव लड़ने के लिए और धनबाद लोग सबागी शीट को बेंचने के लिए जो कि उनहीं के लोगों के दोवारा बताया जा रहा है उनके जो केंद्रियों पाध्यक्षत हैं उनके दोवारा कहा गया है कि टाइगर लाइब भाई के तो नहीं ने कहतों कि कख्राब होट दिया का हो तो सोभीन हमरी गाड़ी बुक कर अर्चाल टाइगर हिया बात पता चल जीतो कि कख्रा भोट देना है ना देना है तो यह बताया उन से सवाल करना चाहिए सवाल हो हमेशा हम लोगों से करते हैं और आज वो चुनाव लड़ने तो उनको जवाब देना होगा ना यह पंचाई चुनाव जीला परिशद मुख करें दो साल पहले आंदोलनकारी थे किसी पाटी के केंदरी अध्यक्ष है जब आप राजनेता बन गए तो पूछेंगे नहीं हो भी आप भारत को किस परकार से अगे ले जाएंगे भारत की सरदों को किस परकार से मझबूत करेंगे आपका लोग सभा में क्या मुद्धा ह क्योंकि आप हर मंच पे कहीं ना कहीं लोगों को पर गलाने का काम करते हैं अभी एक उनका वीडियो वाइरल हो रहा था जिसमें वह बात कर रहे हैं कि बंगाल के मुखमंत्री के देखा लिने ममता बनर जी हुआ टाटा नैनो के प्लांट लागे वला हले लेकिन हुआ लेकिन फिर भी लोगों का प्लायन हो रहा है और जो लोग जा रहे हैं और आपको एक बात में बता दूँ टाटा नैनो का जो कंपनी है वह फिर जाके गुजरात में लगा तो गुजरात में रोजगार बढ़ा तो वह रोजगार से किस परकार से जोड़ना चाहेंगे तो यह पहले आपस में ही कंफ्यूज हैं तो पहले यह किलियर करें कि इनको लड़ना क्या है यह चाहते क्या है उसके बाद और बाद बाद में यह बोलने लगते हैं कि हम अध्यान करेंगे फिर बताएंगे तो भईया पहले अध्यान कर लीजे फिर चुनाव लड़िए बेमिसाल ताकत और भरोसे का दूसरा नाम बाबा बैटरी अविया प्रतिष्ठान शहबादी मार्केट से उठकर काली बारी चौक भी मार्ट के सामने आ गया है हमारे यहां सभी प्रकार की बैटरी, मस्दन गाड़ियों की बैटरी, UPS बैटरी, सोलर बैटरी एवं इनवर्टर और UPS उपलब्ध है हमारे यहां होम सोलर सिस्टम की सभी विवस्था उपलब्ध है साथ ही हमारे पास एकसाइड, लिमिनियस, लिवगार्ट, मैग्रो टैक जैसी विश्वस्थनी कमपनियों की बैटरी यां उपलब्ध है यहां सभी सामानों की गारंटी एवं सर्विस आपको अवश्य मिलेगी तो इस भीशन गर्मी में राहत के लिए आज ही पधारे हमारी सेवा आपको अवश्य पसंद आएगी हमारा पता मगतपूर कालीबाली रोड वीमार्ट के निकट गिरिडी है